अधिया व्याय। तो आज हम बनाएंगे पनीर किस तरह बनाई जाती है आप लोग देख सकते हैं तो आज हम बना के दिखाते हैं पनीर बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ भूगोलन लिया है तो इसमें हम थोड़ा सा पानी गरम करेंगे देक Marcel Kim, वहाँ मांनने लिया है इसको भूंसकर घर्भ करेंगे Mansion двух की पनीर जमाएंगे लोग देखि आँ मारे हों मना कमी समय हमने यहाँ जाते हैं तो थो पनीर चवज सरे सब्सक्राइब पर जाती है पनेर में एकिन रहते हैं तो इसी में हम नैंब्व到iny डालेंगे इसी पानी से पनीर जमांगे यहां पर हमने एक लीटर दूद्र लिया है इसी के हम पनीज जमाएंगे तो इसी भगोले में हम बनाएंगे यहां पर हम पानी गरम रखा मैं तो इसमें हम जहां पर हमने डेर्ड नंबू लिया है तो इसको हम इसी पानी में इसका रस निकाल देंगे, इस तरहे, यहां पे हमारा दूद उबलने लगाने, यह देखिए, ढूदा माल दिया है, तो अब इसमें जो हमने लेम्य पाने में इसका है, तो इसकी बेंभाइचा डैने ध्यान, जित्याशकतों एंचरा, इस तरहे, डूद हम इसको बें हम आपके इसको और दोध में रहीत दोश्कायरोच यहां एक तरफ इस तरहे होना, कि द्यान रखे दोस्तों इसको जो हम इस तरह घुमा रहें तो एक अहीं तरह को घुमाएं तरह पनीज अच्छी बन पाती है नहीं तो पनीज फ़र सकती है इस तरह हम कि देखें दोस्तों हमारा दूद फट गया है तो इस तरह हम इसको और भी पकाएंगे अच्छी तरह से दूद्ध मारा फट जाए तो पनीर में जो चिटका पन रहता है आप करते है कि लोग की पनीर हमारी इसी फूट गईए है तो इस तरह बनाएंगे में आए है य Cambria को comprend यहां पर ने सूती कपड़ा लिया है तो इस भगोले पर हमने डाल दिया है तो इसे में पनेर हम छानेंगे इसकी बार हम इस तरह तो दोस्तों यह हमारा दूद मॉल करें हमने खरिद के मंगाया तो इसमें थोड़ा सा पनेर बहुत कम निकिली है अब हम इसमें ठंदा पाने नहीं डालेंगे अब इसको हम थोड़ी देल के लिए रख देंगे इसको हम इस बारे इसी कपड़े में हम लपड़ देंगे कर दूद में आधे नहीं आज ररी हिए इसका पाने निकल जाने देंगे इसके बाद इसे बाद आढ़ने डालेंगे अब हैं अब है गरम पनेन में पाने नहीं जालेंगे हमारे पनी नहीं थो खराब हो जालेंगी ही whoever कि यहां में इसी कपड़े में हम इस पनेर को लपेड़ दिया है तो इस पर हम थाले रखेंगे उसकी बाद इस तरह हमारी अक्षी तरह से जंब गाए उसकी बाद हम इसको ठल्मे में भी डालेंगे अब नहीं डालेंगे थोड़ी देर कि यहां पर देखते हूं हमारी पनेर कि सहसे नहीं है Er तो यह देखिए दोस्तों तो आप लोग यह सुचते होंगे कि कितनी पनीज जमाया है तो हमारा दूद एक ही लीटर रहा है दोस्तों तो आप लोग चाहिए तो लीटर, दो लीटर, चार लीटर कि आप पनीज इसी तरह जमा सकते हैं तो अभी अब इस पर हम डालेंगे पानी, यह देखिए, इस तरह कि हमारी पाने जमी है रोस्तो, तो इसके हम अभी पीस कार के दिखाते हैं, इस तरह, यह देखिए दोस्तो, इस तरह हम, पनीर के हम पीस कार देंगे, यहां पर पनीर को जमा लिया है, तो हम क्या करें दोस्तो, दूर हमने एक लिटर मंगाया, तो हमारा दूर सही नहीं निकला है, तो इसलिए पनीर हमारी बहुत थोड़ी कम निकल ली है रोस्तो, तो पनीर आप लोगों को हमने जमा के दिखा दिया, कि किस तरह पनीर जमाई जाती है, तो पनीर को हम आप लोगों को ये बता रहे हैं कि जो पनीर के आप लोगों को तारीका बताया है, तो इसी तरह आप लोग चाहे जितनी पनीर आप लोग बना सकते हैं, बहुत आसानी से घर पर बना सकते हैं रोस्तो, तो आप लोग देखिए, तो हमने आप लोगों को ये ही बता रहे हैं कि दूध हमारा एक लीटर है, तो हमारे दूध में पानी बहुत ज्यादा निकल गाया है, दूध हमारा सही निम निकला है, तो हम पनीर एतने ही बना पाए है, आप लोग देख सकते हैं, तो इसी तरह पनीर घर पर बड़े आसानी को जामा सकते हैं अगर रहे हमारा वीडियो अच्छा लागा लोग अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना करना सुस्क्राइब परूप